Hi friends, this is Himanshu from DEV ADVISORY। और ये वीडियो में हम Natco Pharma, DLF और RBL Bank का Elliott Wave Analysis देखेंगे। फिर एक कोटक का मैंने आपके साथ जो Elliott Wave का स्ट्रक्चर डिस्कस किया था, इंट्राडे में आप कैसे प्लान कर सकते हो वो, और उसी तरह का एक स्ट्रक्चर Axis Bank में था, वो उसके हिसाब से मैंने ट्रेड लिया था, वो शेयर करूँगा। और Elliott Wave के रिगार्डिंग लोगों के दिमाग में बहुत सारी चीज़ें होती है कि ये कॉम्प्लेक्स थियरी है, इट इज़ हाईली सब्जेक्टिव। तो मैं कुछ चीज़ें आपके यहाँ, आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा। उसके बाद यू आर स्मार्ट इनफ, खुद डिसाइड कर सकते हो कि ये these are the myths और रियलिटी। तो मैं कोई कमेंट नहीं करूँगा कि ये मिथ्स है या रियलिटी है, बट मैं आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें दिखाऊंगा जिससे क्या है कि आप खुद डिसीजन ले पाओगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे TCI Express का जो मैंने रिसेंट जो ट्रेड लिया था उसके, उसका जो Elliott Wave स्ट्रक्चर है वो मैं थोड़ा ब्रीफ करता हूँ। मैं ये डिस्कस इसलिए नहीं कर रहा कि उसमें टारगेट आ गया और 30-40% का मूव आया है, बट आप देखिए कि उसमें वेव 3 जो था उसका जो एक्सटेंशन है that is exactly around 1.618। आप यहाँ पर देख रहे हो, this is exactly around 1.618। और वेव 4 का जो रिट्रेसमेंट था that was exactly around 0.382। अगर ये आपको मेजर करके बताऊं तो इस तरह से आप देख रहे हो यहाँ पे exactly around 0.382। So my point is these patterns are repeated time and again. जैसे रिसेंटली मैंने आपके साथ गेल था वो डिस्कस किया था, दिस वाज लाइव एनालिसिस, मतलब ऐसा नहीं था कि मैं हो गया उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। ये चार्ट भी इवन मैंने ट्विटर पे ओपनली पोस्ट किया था और उसके बाद ये मूव आया है। So these patterns are repeated time and again. और बहुत सारी चीज़ें Elliott Wave की जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है, जो मेरे रिसेंट ट्रेड है। तो उससे क्या है कि अगर आप यूज़ करते हो Elliott Wave को तो आपको काफ़ी हेल्पफुल रह सकते हैं। ये जो सोर्स है वो आपके लिए ग्रेट लर्निंग रिसोर्स बन सकता है। और अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो that can be waking call for you कि मुझे ये यूज़ करना चाहिए या नहीं। एनीवेज चलिए अब हम देखते हैं सबसे पहले नाटको का चार्ट। और नाटको का ये Elliott Wave Analysis है, मैंने ट्विटर पे काफ़ी टाइम पहले डाला हुआ था, करीबन 10 या 15 दिन पहले आई थिंक, मुझे ध्यान नहीं है, बट अराउंड 940 के आसपास वो प्राइस थी जब मैंने पोस्ट किया था ट्विटर पे, और वीकली Elliott Wave Analysis थी। तो यहाँ पर भी हम डिस्कस करें तो this is looking like a regular flat correction. और यहाँ पर क्या है कि वेव 3 में जो एक्सटेंशन है that is exactly around 1.618। मैं आपको यहाँ पे वेव 3 का एक्सटेंशन दिखाऊं, so this is exactly around 1.618। और यहाँ पर डबल टॉप जिसको हम क्लासिकल टेक्निकल एनालिसिस में बोलते हैं, ये यहाँ पर उसको बोलते हैं हम रेगुलर फ्लैट करेक्शन है। और ये जो वेव 4 मैंने लेबल किया है उसमें वेव सी का जो एक्सटेंशन है that is also exactly around 1.618। So ये एनालिसिस मैंने की थी और इस हिसाब से मैंने ट्विटर पे चार्ट पोस्ट किया था। दैट मीन्स कि यहाँ पर क्या है कि अब वेव फोर का करेक्शन ये कंप्लीट हो गया है और Natco Pharma में एक यहाँ से फिफ्थ वेव जो है वो मटेरियलाइज होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा लग रही है। और कल उसमें एक अच्छा मोमेंटम था। मैंने टेलीग्राम पे भी आपको बताया था कि ये जो रेजिस्टेंस है अराउंड 960 उसको क्रॉस करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है उसमें। तो इंट्राडे में देखिए, इंट्राडे में काफ़ी अच्छा मूव आया, 960 से 997 गया है। सो अब हम देखते हैं कि वेव फाइव अगर मटेरियलाइज हुआ तो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो हम यहाँ से मेजरमेंट लेंगे zero to three and minus four. So हमारी मिनिमम जो एक्सपेक्टेशन है that is around one zero six seven और ये फिफ्थ वेव अच्छे से मटेरियलाइज हुआ तो डबल वन थ्री सेवन या तो ट्वेल्व हंड्रेड तक के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। दूसरी चीज़ हम यहाँ पर देखें तो आप देखिए कि ये वीकली चार्ट है और वीकली में क्लियरली इसमें हमें cup and handle sort of breakout यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जो विलियम ओ नील की जो मेथड है, this is a cup and handle breakout आप देख रहे हो यहाँ पर, और दिस इज यहाँ पर ऐसे रख सकते हैं उसको, and this is handle part. So ये कप एंड हैंडल ब्रेकआउट है। तो Wave Principle के हिसाब से तो आपका स्टॉप लॉस बहुत लंबा हो जाएगा, बट विलियम ओ नील की जो मेथड है तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हो एनीवेयर अराउंड 870 या, और इस तरह से कुछ प्लान कर सकते हो। माय पॉइंट इज ये स्ट्रक्चर काफ़ी बुलिश लग रहा है, फिर आप जाके देखो कि किस तरह से इसको प्लान कर सकते हो। जैसे मैंने बताया कि अगर अच्छे से मटेरियलाइज हुआ वेव फाइव तो 1200 तक का टारगेट भी हमें देखने को मिल सकता है। अब हम देखते हैं दूसरा जो चार्ट है that is RBL Bank. RBL Bank की मैंने काफ़ी डिटेल एनालिसिस की थी बिकॉज मेरे क्लाइंट है उनको कुछ पोजीशन बनानी थी, सो उनके लिए मैंने एनालिसिस करके उनको अपडेट दिया था और 182 या 185 के आसपास चल रहा था। तब मैंने उनको बताया था कि अगर ये 196 को क्रॉस करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है। और ये वेव काउंट्स क्या है मैंने काफ़ी डिटेल में एनालाइज किए थे और जितने भी वेव काउंट्स थे ऑल्टरनेट वेव काउंट वो सब बुलिश सिनारियो ही सजेस्ट कर रहे थे। बहुत डिटेल में हम नहीं जाएंगे। और इसका भी चार्ट मैंने ट्विटर पे पोस्ट किया था कि 160 के आसपास एक अच्छा बॉटम बनाया है और 205 या 207 तक ये शॉर्ट टर्म में जा सकता है। बट ये स्ट्रक्चर मुझे बहुत ही बुलिश लग रहा है। उसका मैं आपको रीज़न बताऊं तो पहले हम यहाँ से देखते हैं कि ये एक बहुत बड़ा करेक्शन आया है, उसमें अराउंड 700 से लेके ये ऑलमोस्ट 100 लेवल तक आ गया था। अब हम देखें तो ये हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं कि ये करेक्टिव पैटर्न है और उसमें भी क्या है कि ये जो फर्स्ट फाइव लेग्स अप है वो वेव ए हो सकता है एंड देन ए बी सी करके ये वेव बी का रिट्रेसमेंट है और ये करेक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। उसके कुछ रीजंस मैं आपको एक्सप्लेन करूँ तो ये जो पूरा रिट्रेसमेंट था वेव बी में, यहाँ से ए बी सी करके ये वेव बी है। यहाँ पर मैंने लेबल नहीं किया, हायर डिग्री का वेव बी है। तो आप देखो कि पॉइंट सिक्स वन एट यहाँ पर आपको दिखेगा, this is exactly around point six one eight के आसपास है, आप देख रहे हो। और 160 के आसपास आप देखें कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से वापस गया है। फिर ये एक डीप मार्क है, उसके नीचे सस्टेन नहीं रहा है, तो यहाँ से भी आप जो पूरा जोन देखोगे यहाँ से, तो यहाँ से वापस गया है। और रिसेंटली भी उसी के आसपास उसने सपोर्ट लिया और एक स्ट्रॉन्ग मूव अपसाइड में उसने यहाँ से दिया है। सो एक 160 के आसपास काफ़ी अच्छा बेस बनाया हुआ ऐसा लग रहा है। और अब हम ये पैटर्न को डिटेल में समझते हैं कि ये ट्रेड लुक्रेटिव क्यों हो सकता है। सबसे पहले जैसा उसके लिए क्या है कि थोड़ा आपको एक एलियट वेव का बेसिक पता होना चाहिए कि एलियट वेव में जब फाइव वेव्स डाउन और थ्री लेग्स अप इस तरह का मूव होता है, तो एक इम्पल्स मूव है one two three four five, आप देख रहे हो this decline is in five waves, one two three four and five. और उसके बाद क्या होता है कि करेक्शन आता है, वो थ्री लेग्स में होता है, ए बी सी करके करेक्शन आता है। इसको हम देखते हैं कि इस तरह से हो सकता है, ए बी एंड सी। तो जो गाइडलाइन है वो कहती है कि फाइव लेग्स डाउन के बाद जो थ्री लेग्स अप होते हैं तो वो करेक्शन जनरली क्या होता है कि जो वेव फोर है प्रीवियस वेव फोर की टेरिटरी में जाके टर्मिनेट होता है। तो अब माय पॉइंट इज, यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो correction one two three four and five, अब ये क्या हो सकता है one two three four five, this is looking like a zigzag correction. तो ये जो पांच वेव हमने कंप्लीट किए हैं वो एक हायर डिग्री का वेव ए हो सकता है। फिर ये ए बी सी जो हमने लेबल किया है this could be wave B, और हम सी वेव के लिए जा सकते हैं। ये हायर डिग्री के, अगर मुझे चेंज करना हो तो इसको मैं माइनर कर सकता हूँ यहाँ पे इस तरह से। सो ये first five waves is wave A, A B C ये वेव बी है, और यहाँ से फिर क्या है कि सी वेव के लिए जा सकते हैं, और सी वेव इज इम्पल्सिव। तो व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग कुछ इस तरह से हम यहाँ पर जा सकते हैं। प्रीवियस फोर्थ वेव की टेरिटरी कहाँ पर है, that is around this level. So ये लेवल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये काफ़ी मतलब लुक्रेटिव ट्रेड सेटअप मुझे लग रहा है, क्योंकि वेव सी का हम नॉर्मल एक्सटेंशन ले। अब ये चीज़ मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ। तो अगर ये वेव सी हम प्लान कर रहे हैं यहाँ से, ये वेव ए है, ये वेव बी है और वेव सी का ट्रेड हम यहाँ से प्लान कर रहे हैं, तो what targets we can expect. So zero to A, माइनस बी हम करें यहाँ से, सो हंड्रेड परसेंट का एक नॉर्मल एक्सटेंशन हमें देखने को मिलता है वेव सी में एज पर द गाइडलाइंस। ये कम या ज़्यादा भी हो सकता है, बट एक गाइडलाइन है वो कहती है कि जनरली जिगजैग में वेव सी है वो वेव ए के बराबर रहता है, तो हंड्रेड परसेंट एक्सटेंशन है that is around three forty three. Previous fourth wave की टेरिटरी कहाँ पर है, that is around three eighty nine. तो अब ये स्ट्रक्चर क्या है कि कई बार क्या होता है कि वेव सी फिर इम्पल्स में भी कन्वर्ट हो जाता है, तो फिर ये चांसेस है कि ये पूरा स्ट्रक्चर इम्पल्स में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो इन दैट केस क्या हो सकता है कि ये वेव वन हो सकता है, ये वेव टू हो सकता है और ये थर्ड वेव भी हो सकता है। अब थोड़ा बहुत आपको एलियट वेव का नॉलेज है और आप ऑल्टरनेट वेव काउंट भी जाके देखोगे तो each and every wave count at this point was bullish. So my point is कि अगर यहाँ पे एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड आपको सेट हो रहा हो, अब देखिए कि फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर एंट्री ले 195 या 200 के आसपास हमारा एक एवरेज प्राइस भी बना है, मार्केट थोड़ा करेक्ट होता है, सो 160 के आसपास का हम स्टॉप लॉस ले सकते हैं और हमारा टारगेट यहाँ से बहुत बड़ा है। तो this can be a very lucrative trade, मतलब इसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी बड़ा है। सो आप क्या है कि वेदर you are investor और ट्रेडर, तो आप इस तरह से एलियट वेव के हिसाब से डिसीजन ले सकते हो। फिर एक दूसरा जो ट्रेड हम डिस्कस करेंगे एलियट वेव का है वो है DLF। DLF का ये डेली चार्ट है और आप देखिए यहाँ पर कि इस तरह से मैंने लेबलिंग किया है और this is a very classical zigzag. ये चार्ट डिस्कस करने का पर्पज़ ही यही है कि जो वेव फोर का जो करेक्शन है वो बहुत ही क्लासिकल जिगजैग है। सबसे पहले हम यहाँ पर वेव थ्री का एक्सटेंशन देखते हैं। तो वेव थ्री देखिए यहाँ मोर देन 300% का एक्सटेंशन है और वेव फोर का जो रिट्रेसमेंट है वो काफ़ी शार्प है यहाँ पर। नॉर्मली फिर क्या है कि वेव फोर इतना शार्प होता है तो फिफ्थ वेव मटेरियलाइज होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है, बट एग्जैक्टली 50% के आसपास ये टर्मिनेट हुआ है। और ये चार्ट मैं आपके साथ इस, इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ, पहले तो देखिए कि 50% का एग्जैक्ट यहाँ पर रिट्रेसमेंट है और दूसरी चीज़ ये जो लेबलिंग मैंने किया है ए बी सी करके यहाँ पर, ये एक क्लासिकल जिगजैग स्ट्रक्चर है जिसमें क्या होता है कि वेव बी जो होता है वो जनरली 0.5 या 0.382 के आसपास टर्मिनेट हो जाता है और वेव सी का जो एक्सटेंशन आता है यहाँ पर वो एग्जैक्टली 100% के आसपास होता है। And this is a five wave decline, one two three four five. तो zigzag is a five three five structure, उसमें वेव ए है उसमें पांच सब वेव्स होते हैं, तो ये पांच सब वेव्स में डिक्लाइन है। फिर वेव बी का रिट्रेसमेंट है और ये वेव सी है उसमें भी पांच वेव्स क्लियर है, दिस वन टू, ये गैप्स होती है वेव सी में, तो this is perfectly fine. Three और वेव फोर में ट्रायंगल लग रहा है यहाँ पर और ये वेव फाइव है इस तरह से। मैंने लेबल नहीं किया इसके सब वेव क्योंकि फिर छोटी डिग्री में मतलब कि लोअर टाइम फ्रेम में जाके हम देख सकते हैं, बट हम यहाँ पर वेव बी का रिट्रेसमेंट ले तो that is exactly around point three eight two. आप देख रहे हो exactly around point three eight two. And wave C का हम एक्सटेंशन ले zero to A minus B करें तो आप यहाँ पर देखोगे कि तो वेव सी है वो एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट एक्सटेंशन है, उसी के आसपास ये टर्मिनेट हुआ है। सो, ये जो फिबोनाची रेशियो है वो सजेस्ट कर रहे हैं कि करेक्शन ख़त्म हो गया और शायद यहाँ से फिफ्थ वेव मटेरियलाइज हो सकता है। और ये ट्रेड भी क्या है कि one is to three, one is to four का रिस्क रिवॉर्ड आपको दे सकता है, बिकॉज अगर फिफ्थ वेव जैसे हमने डिस्कस किया उस हिसाब से मटेरियलाइज होता है तो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, zero to three minus four, that means our minimum expectation जो है that is around three forty one, three sixty six इसके आसपास जा सकता है। तो एक थ्री फिफ्टी का हम एक रीजनेबल लेवल यहाँ से ले सकते हैं। और अभी क्या है कि टू सिक्सटी एट के आसपास है, तो एक एवरेज प्राइस हमारी टू सिक्सटी फाइव, टू सिक्सटी के आसपास रखे, अगर नीचे हम थोड़ा थोड़ा करके बाय करें और करेक्शन आता है मार्केट में, तो ये स्टॉप लॉस रह सकता है हमारा, बिकॉज ये लेवल के नीचे जाएगा तो हमारी जो एनालिसिस वो इनवैलिड हो जाएगी। टू थर्टी वन के आसपास हमारा स्टॉप लॉस है। तो ये भी क्या है कि एक लुक्रेटिव ट्रेड लग रहा है, इसमें वन इस टू थ्री या वन इस टू फोर का हम रिस्क रिवॉर्ड प्लान कर सकते हैं। तो इस तरह के लुक्रेटिव ट्रेड्स भी आप एल की थियरी को यूज़ करके प्लान कर सकते हो। अब हम डिस्कस करते हैं Axis Bank का जो मैंने ट्रेड लिया था, जो कोटक का मैंने आपके साथ डिस्कस किया था उसी तरह का स्ट्रक्चर था और वो 75 मिनट में था। सो, हमने देखा कि वीकली चार्ट पर से आप कैसे डिसीजन ले सकते हो, फिर डेली चार्ट मैंने बताया आप 75 मिनट में, फिर कोटक का मैंने 15 मिनट में प्लान करके दिया था आपको कि इस तरह से प्लान कर सकते हो। So whether you are a short term investor या तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर जो एक शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग डिसीजंस लेना चाहते हो, या तो यू आर इन्वेस्टर जो क्या है कि लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग डिसीजंस में इंटरेस्टेड है। So for all those wave principle can be a great help. ये 75 मिनट का चार्ट है यहाँ पर, और आप देखिए कि this was ending diagonal, wave C में एंडिंग डायगोनल होते हैं और it's a five wave pattern. This is one two three four and five, clear cut five wave decline. जैसे कोटक में मैंने बताया था टर्मिनेटिंग पैटर्न होती है, और यहाँ से जो ब्रेकआउट आया था, एक्चुअली Axis Bank में ऑलरेडी मेरी कुछ पोजीशंस थी, मैंने आपके साथ डिटेल में डिस्कस भी किया था। फिर ये करेक्शन आया, बट एट दिस पॉइंट, और उस टाइम पे क्या था कि correction I was somehow anticipating कि जो इम्पल्स आया था तो मैं उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड भी था कि काउंटर ट्रेडिंग मूव आ सकता है। तो in that way wave principle क्या है कि हमें साइकोलॉजिकली भी क्या है कि थोड़ा मेंटल प्रिपरेशन में भी हेल्प करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर I was prepared और फिर ये एंडिंग डायगोनल की पैटर्न मिली वेव सी में। सो मैंने यहाँ पर कुछ पोजीशन वापस बनाई और मेरा जो टारगेट था दैट वाज अराउंड ये जो नया हाई मतलब ये जो हाई है that is around 729 उसको क्रॉस करेगा और 735 के आसपास मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। और आप देखो कि 50 परसेंट का एक्सटेंशन आई वॉज एंटिसिपेटिंग और ये एग्जैक्टली उसी के आसपास गया है। 733 का जो टारगेट था उसको उसने यहाँ पर हिट किया है। आप देख रहे हो, अभी क्या है कि Axis Bank में ब्रेकआउट आ रहा है और everybody is running after Axis Bank. So यहाँ से ही आप ट्रेड को अच्छे से प्लान कर सकते हो। तो आप देखिए कि आपका स्टॉप लॉस क्या रहता, 680। सिमिलरली कोटक बैंक का हम स्ट्रक्चर देख ही लेते कि ऐसी ही पैटर्न थी, वो हमने किसमें प्लान किया था, that was in fifteen minute time frame. Fifteen minute time frame में हमने प्लान किया था। आप देखिए कि वन टू थ्री फोर एंड फाइव और हमारी एक्सपेक्टेशन क्या थी 160। तो ये वन इस टू टू का हमारा तो अभी रिस्क रिवॉर्ड हो ही गया है। अगर ये अच्छे से मटेरियलाइज हुआ वापस तो ऊपर जा, जा सकता है, दैट दैट मीन्स कि यहाँ तक भी जा सकता है, 1800 या 1790 के आसपास भी ये जा सकता है। So in that way you can plan your trades. So I hope friends कि ये जो सब चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं वो आपको ट्रेडिंग में कहीं ना कहीं ज़रूर हेल्प करेगी। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे मैंने बताया बहुत सारी Elliott Wave की एनालिसिस मैंने पोस्ट की हुई है, आप जाके देखोगे तो आपको मतलब काफ़ी हेल्पफुल ये भी रह सकता है। Thank you.